Jyotish Aur Jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। मैं आज की वीडियो में अपनी बात त्रेता युग के एक प्रसंग के घटना से शुरू करना चाहता हूँ। लंकापति रावण के पुत्र मेघनाथ का जन्म होने वाला था और लंकापति रावण, जैसा कि सब जानते हैं, उस समय उनके पराक्रम से तीनों लोक कंपायमान थे। लंकापति रावण केवल पराक्रमी वीर ही नहीं थे, वो ज्योतिष, तंत्र आदि आयुर्वेद जैसे कई विषयों के उद्भट विद्वान थे। उस समय उनके जैसा शिव भक्त नहीं था, वैसा कोई विद्वान नहीं था। और वो रावण चाहते थे कि मेरे पुत्र की कुंडली में मैं नौ ही ग्रहों को अपने हिसाब से जैसा मैं चाहता हूँ वैसे बिठाऊंगा। इसी उसमें वो लगे हुए प्रसूति ग्रह के बाद शेष सारे ग्रह मान गए। लंकापति रावण की बात को सभी ग्रहों ने मान लिया, लेकिन शनिदेव ने नहीं माना और वो अपनी मर्जी से अपने हिसाब से अपना स्थान चयन करके बैठे। रावण महाराज नाराज हो गए और उन्होंने शनिदेव को बंदी बना लिया और अपनी लंका में कैद कर दिया। बाद में फिर हनुमान जी जब सीता की खोज करते हुए लंका पहुँचे, तब उन्होंने शनिदेव को रावण की कैद से मुक्त किया। उस समय शनिदेव ने हनुमान जी को वचन दिया कि जो आपकी भक्ति करेंगे उन्हें मैं पीड़ा नहीं पहुंचाऊंगा। तब से शनि की पीड़ा से बचने के लिए हनुमान जी की उपासना की परिपाटी चली आ रही। यह तो एक बात हुई, लेकिन इस कथा से, इस प्रसंग, इस कहानी से एक बात स्पष्ट होती है, और वो ये कि लंकापति रावण इतने विद्वान, इतने पराक्रमी, इतने सामर्थ्यवान होते हुए भी अपने स्वयं की पुत्र की कुंडली में वो नौ ग्रहों को अपने हिसाब से व्यवस्थित नहीं कर पाए। यही इसका, इस कथा का, इस प्रसंग का एक संदेश है। और आज, आज के समय में प्रायः देखने में आता है, डॉक्टर साहब जिसकी सिजेरियन डिलीवरी होने वाली होती है उसके परिवारजनों को कह देते हैं कि ये दो तीन तारीखें हैं, इनमें सिजेरियन करना होगा, आप अपने किसी पंडित जी से मिलकर के कोई श्रेष्ठ मुहूर्त हो तो मालूम कर लीजिए। और व्यक्ति भी जाते हैं और पंडित जी मुहूर्त भी देखते हैं और बता देते हैं। थोड़ा हम गंभीरता से विचार करें, ज्योतिषी दृष्टि से देखा जाए तो एक दिन रात में चौबीस घंटे में बारह लग्न भुक्त होते हैं और बारह ही लग्नों के अपने पॉजिटिव और नेगेटिव प्रभाव हैं। बारह लग्नों में से श्रेष्ठतम लग्न छांट लिया, अब ग्रह स्थिति, ग्रह स्थिति देखी तो जैसे ही लग्न बदलेगा ग्रहों का स्वामित्व बदल जाता है और ग्रहों के शुभाशुभता में फर्क पड़ जाता है। जो शुभ ग्रह हैं वो अशुभ हो जाते हैं, जो अशुभ हैं वो शुभ हो जाते हैं। थोड़ा सा समय में फेर होते ही नक्षत्र बदल जाता है, नक्षत्र बदलते ही महादशाओं में फर्क पड़ जाता है। ग्रहों की स्थिति को स्वामित्व के हिसाब से सही करते हैं तो उस समय गोचर की स्थिति गड़बड़ा जाती है, वो अशुभ स्थानों में चले जाते हैं। और जैसे ही थोड़ा सा समय में फेर होता है, नवांश दशमांश जैसी कुंडलियों में बहुत फर्क पड़ जाता है। अब तीन दिन में किसी श्रेष्ठ लग्न का चयन करना आसान काम नहीं है। और किसी और कार्य के लिए, किसी और कार्य के लिए मुहूर्त देखना हो तो उसमें तो यह प्रयास किया जा सकता है और किया जाना चाहिए, लेकिन किसी जन्म के लिए, किसी जातक के जन्म के लिए समय निर्धारण के लिए ये असंभव सा है। एक प्रश्न पैदा होना चाहिए हमारे मस्तिष्क में कि जिस काम को रावण जी स्वयं नहीं कर पाए, लंकापति इतने सामर्थ्यवान, इतने उद्भट विद्वान, इतने पराक्रमी, वो जिस कार्य को नहीं कर सके, क्या हम कर सकते हैं? मेरा निजी विचार ये कि नहीं कर सकते। फिर क्या करना चाहिए? हमें डॉक्टर साहब को बोल देना चाहिए कि मेडिकली जब भी उचित समझें तब आप कर दें, हमने तो कोई समय बताया नहीं। परमेश्वर की स्थिति जो इच्छा होगी उस जातक के हिसाब से ईश्वर उनको जो प्रेरणा देगा उस समय जन्म हो जाएगा, उस समय उसी जन्म कर देंगे। आने वाला जातक अपना भाग्य लेकर के आ रहा है, अपने कर्मों के हिसाब से अपना संस्कार लेकर के आ रहा है। क्या कोई व्यक्ति, कोई ज्योतिषी, कोई विद्वान अपनी गणना से, अपने हिसाब से समय निर्धारित करके उसको बदलने की क्षमता रखता है क्या? और जो रखते हैं, जो ये कहते हैं कि हाँ हम रखते हैं और हम कर सकते हैं, उनकी विद्वता को और उनके सामर्थ्य को और उनके श्री चरणों को मैं नमन करता हूँ। लेकिन जहाँ तक मेरी निजी राय का प्रश्न है, यह मेरी निजी राय है, कोई इसको मानने के लिए बाध्य नहीं है। मेरी मान्यता यह है कि हर व्यक्ति अपने संस्कार, अपने भाग्य लेकर के आ रहा है। किसी में इतना सामर्थ्य ही नहीं कि उसके जन्म के समय के निर्धारण कर सके। नहीं करना चाहिए, ये मेरी अपनी निजी राय है। आप इसको मानने न मानने के लिए स्वतंत्र हैं। इस संबंध में मुझे यही कहना था। इसी के साथ मैं आपको नमन करता हूँ। प्रणाम, नमस्कार।